हलो दूस्तों स्वागते आपका क्यारा किच्छन टिप्स और ट्रिक्स पर ध्यान रखने योग के बाते नमबर एक दस मिनट के लिए दही को चेहरे पर लगा कर छोड़ दे और उसके बाद हलके आतों से रगड़ कर हटा दे इससे आपके चेहरे पर कितना भी मैल और डैट स्कीन होगा वैं सब ये एक साथ बहुत ही आसानी से निकल जाएगा नमबर दो जो औरते रोटी बनाते समय पहली रोटी मोड कर रखती है घर में बरकत होती है नमबर तीन कपूर और फिटकरी को बारिक पीस कर सरदर्द के रुगि को सुभाने से रख्चाप के कारण होने वाला सरदर्द खतम हो जाता है नक्सीर के लिए भी इसका प्रियोग कर सकते हैं नमबर चार, गुलाब जल के चीटे आखो पर मारने से गर्मी के कारण होने वाली बेहोशी दूर हो जाती है नमबर पांच, रशगुलों में प्रोटीन और कैल्शियम की अच्छी मात्रा पाई जाती है, इसलिए रशगुलों का सेवन जरूर करना चाहिए नमबर चै, लिक्विड लिपिस्टिक, मैट लिपिस्टिक या फिर अने समाने लिपिस्टिक की तुल्ला में चिपचिपी जादा होती है ऐसे में अगर आप इसे काफी जादा लगाते हैं तो आपके लिप्स का लुप बिगर सकता है इसलिए कोशिश करें कि लिक्विड लिपिस्टिक लिप पर कम ही लगाए आप चाहे तो इसे अपलाई करने के लिए होटो की दो जगा पर डोट करें और फिर ब्रश की मदद से इसे अपने होटो पर फैलाए नमबर साथ सर्दियों में वेट गेन की समस्या से निबटने के लिए मक्के का आटा बहुत ही फायदे मंद होता है गलोटीन फ्री मक्के के आटे को खाने से देर तक भूप नहीं लगती है जिसे कम मातरा में कैलोरीश कंज्यूम होती है इस तरह ये वेट लोज के लिए खैल्दी मील है इसे डीफ फ्राय करने की बज़ए तवे पर सेके और घर के बने मक्कन की साथ परोसे नमबर आठ जिन महिलाओं के होट काफी डार के उन्हें लिपिश्टिक लगाती समय उन पर अच्छी तरह कंसीलर लगाना जरूरी है उन्हें समाने से अधिक कंसीलर लगाने की जरूरत पर सकती है नमबर नो जो हर समय आखों को मलते रहते हैं उनकी आखों की रोशनी कम हो जाती है नमबर दस घी में कुछ नमक शामिल करके मालिश करो शरीर की खुशकी दूर हो जाती है नमबर ग्यारा नाक बंद करके चार बार थूक निगलने से हिचकी में राहत मिलती है नमबर बारा बदहजमी होने पर दो गिलास ठंडा पानी तुरंत पिये बहुत ही लाब होता है नमबर तेरा भेड का दूद बालों में लगाओ आपके बाल घने और मजबूत हो जाएंगे नमबर चोदा जादा चीनी वाली चाय पीने वाले लोग जल्दी बुड़ापे का शिकार होते हैं नमबर पंदरा छीक रोकने से दिमाग कमजोर होने लगता है नमबर सोला दातों को कीडों से बचाना चाहते हैं तो नीम की दातों कर लिया करे नमबर सत्रा जो महिलाए बालों को काले और घने रखना चाहती है वो नाने की बाद बालों में नारियल का तेल लगाया करे बाल कमजोड नहीं होंगे नमबर अठारा यदि आप भी हेर फोल की समश्या से जूज रहे हैं तो एक कप नारियल के तेल तीन से चार पिसे हुए आमले को वालने के बाद इसे एक पोतल में चान कर रख लेजिए नमबर उन्यस बालों की सिहत के लिए भी चकुंदर के पत्ते काफी फायदे मंद होते हैं इसका पेश्ट बना कर बालों में लगाने से बाल जणने की समश्या भी दूर हो सकती है इससे बाल घनी और मजबूत भी बनते हैं और तो में अगर खून की कमी हो तो रात को तीन खजूर पानी में भीगो दे और अगले दिन सुबा निहार मुह पानी पी ले और खजूर खा ले इस वीडियो में बताई गई जानकारी एक समानेकारी के लिए है किसी भी बिमारी से पीडित होने पर डॉक्टर से सला लेकर यह नियम को अपनाए दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्ची लगी हो लाइक करें और चैनल को सस्क्राइब जरूर कर ले वीडियो को देखने के लिए आप सभी का दिल से शुक्रिया